समोसा, रसकुले, डोसा, इटली, स्वाधिष्ट खाने की प्लेट, तरह तरह के सलाद, हेल्थ फूर्ड जैसे किनुवा सलाद, मेक्सिकन कुसकुस सलाद, बीट रूट हंकर, मल्टी ग्रेन वजटिबल सांडविच, ये सब कुछ अगर आपको अपने काम करने की जगापर मि ले, तो कैसा लगेगा? जाहिर है आपका आनंद दुख न हो जाएगा, आपको जानकर अच्छा लगेगा कि ये सारे और इसके साथ ही खाने के और भी इंतजाम किये गए हैं देश की धड़कन कहे जाने वाले संसर्धवन के विशाल परिसर में. इस केटरिंग यूनिट की खासियत ये है कि प्रधान मंतरी, लोगसभाद्यक्ष, राजिसभा के सभापती, अक्सर यहां के स्वादिष्ट खानों का लुद्फ फुटाते हैं. आपने संसर्धवन की नई केटरिंग यूनिट के विशे में काफी कुछ सुना होगा, आज आप उस केटरिंग यूनिट को देखेंगे हमारी नजर से. तीन भागों में बटी है संसत दवन की केटरिंग यूनिट पार्लिमेंट हाउस केटरिंग यूनिट, पार्लिमेंट हाउस एनेकसी किचिन और पार्लिमेंट हाउस लाबरेरी किचिन और व्यवस्थाएं भी काफी खासें पैंटरी में संसत परिशर में 12 से 15 पैंटरी है जिनमें पीम की पैंटरी, लोगसभा धिक्ष की पैंटरी, नेता प्रतिपक्ष की पैंटरी, राज्य सभा की पैंटरी, MP डानिंग रूम और मीडिया पैंटरी 1968 से Northern Railway Catering Unit ने संसत भवन में Catering का काम समा लगा है, ये व्यवस्ता लंबे समय तक चली, 17 वी लोगसभा में ओम बिल्लान ने अध्यक्ष का पत्भार ग्रहन किया, तो उनका ध्यान इसके बदलाव की तरफ किया, उन्होंने Catering Unit को नया रूप देने का काम शुरू किया, इ मकसद था, खाने पर मिलने वाले Establishment Costs को कम करना, खाना और केटरिंग की विवस्ता को चुस्त दुरुस्त करना, खाने पर Establishment Costs की वज़ा से सरकार को करीब 20 करोड रुपे सालाना खर्च करना पड़ रहा था, अध्यक्ष महोदे के इस वैंसले के बाद, अब ये बज जब चल रहा होता है, तो कैंटीन में करीब 5000 लोगों का खाना बनता है, और हर दिन की बात करें तो खाना आमतोर पर सुबह 11 बजे तक तयार कर लिया जाता है, क्वालिटी से कोई समझोता ना हो, इसका पूरा ध्यान रखा जाता है, रसोही के रंग रूप में भी काफी ब रीफिंग के बाद ही काम शुरू होता है, यहां के प्रशेशित शेप केटरिंग यूनिट की समयदारी बखो भी निभा रहे हैं लग डले बड़ी बड़ी बिबड़ी तटी। न था मनननने वी से K bob में अख 놓ेू। यह झ emission के प्रिष्टक पेटिप्स न च thickness, बजय कर रहे ह ça है, वी बड़ीिर का तक में चका खतान का तक क वीक The thickness of the gravies and we do not do much fusion here like we are responsible for showcasing Indian cuisine to the VVIP and to all the visiting dignitaries Catering unit in many major changes in theoda 10,000L Shanta deep freezer or Walking refrigerator Auto wash system Fire Suppression system पहले संसद भवन परिसर में छोटे बड़े आयोजनों के लिए नमकीन और मिठाईयां बाहर से मंगानी परती थी अब केटरिंग के तहद ही हलवाई खंड की विशेश विवस्ता की गई है इसका फाइदा भी मिल रहा है अब मिठाईयां और नमकीन बाहर से नहीं मंगवाए जाते और यहां तैयार मिठाईयां और नमकीन स्वाद में भी किसी से कम नहीं कुरोना संकट और भविश्य की जरूरतों को देखते हुए ITDC केटरिंग यूनिट खाने का ओडर लेने के लिए खास आप बनाने की योजना पर काम कर रही है आप के माध्यम से अपनी जगह पैठे पैठे खाने का ओडर दिया जा सकेगा पैमिंट की विवस्था प्रिपेट होगी इधर आप का बटन दबा और उधर मिंटों में मन पसंद खाना सामने होगा इस पूरी विवस्था के लिए जरूरी खाद्य सामगरी, अनाच, डाले, तेल, घी, मसाले के खरीद केंद्रिय भंडार से होती है खाद्य परिसर की संसत परिसर के गेट पर कड़ी चेकिंग होती है खाने का सामान सुरक्षित रहे, इसके लिए उन्हें बड़े-बड़े कोल स्टोरिज में रखा जाता है सच भोजन तयार करना, खाद्य सुरक्षा का ध्यान रखना और अंतराष्ट्य मानकों पर खाना तयार करना इतना आसान भी नहीं है पर संसत भवन की केटरिंग यूनिट बड़ी कुशलता के साथ अपना दाइद्व निभा रही है तभी तो ये बाकी कैंटीन से बिल्कुल भिन्न है तो अगली बार जब आपको संसत भवन आने का मौका मिले तो ITDC केटरिंग यूनिट के खाने का स्वाथ लेना ना भूले